हेलो फ्रेंड्स, आप सबका simplychemistry let's make it simple by Santosh Mulye के चैनल में स्वागत है। हमारा आज का टॉपिक है postulates of Bohr's atomic theory. ये, ये जो कंसेप्ट है which was given by Niels Bohr, ये जो कंसेप्ट है ये आपने डेफिनेटली लोअर क्लासेस में भी पढ़ा है, I think in tenth standard पढ़ा है। लेकिन जो स्कूल के स्टूडेंट्स होते हैं ये यूजुअली कंसेप्ट्स को समझते नहीं हैं बल्कि उसे रटोफाई करते हैं। तो इसीलिए यही कंसेप्ट मैं आज आपको सिंप्लीफाई करने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। Bohr's atomic theory, okay, ये जो थियोरी है ये नील बोर ने दिया था। नील बोर अकेले नहीं थे जिन्होंने एटॉम के स्ट्रक्चर के बारे में इंफॉर्मेशन दिया था। उसके पहले जे जे थॉम्सन, डाल्टन, रूथरफोर्ड और उसके बाद the most recent Niels Bohr ने अपना थियोरी दिया था। और ये जो थियोरी जो है ये सिर्फ नाम का थियोरी है, एक्चुअली उसमें सात पोस्टुलेट्स है पॉइंट वाइज जो समझने के लिए बहुत ही आसान है। हम शुरू करते हैं पहले पोस्टुलेट से। पहला पोस्टुलेट बोलता है an atom consist of central positive charge nucleus which is at rest. ये सातों पोस्टुलेट में सबसे सिंपल पोस्टुलेट यही है। इसका मतलब ये है कि एटम के सेंटर में एक पॉजिटिवली चार्ज nucleus होता है जो कि रेस्ट कर रहा है, मतलब जो कि आराम कर रहा है। फ्री ऑफ फ्रेंड्स, आपको तो पता ही है कि एटम का स्ट्रक्चर कैसे होता है। एटम एक स्फेरिकल बॉडी है। इस एटम के सेंटर में एक nucleus होता है जो पॉजिटिवली चार्ज होता है। इस nucleus के अंदर होते पॉजिटिवली चार्ज प्रोटॉन और एक न्यूट्रल न्यूट्रॉन। इस nucleus का जो पॉजिटिव चार्ज है उसका पूरा रिस्पॉन्सिबिलिटी इस प्रोटॉन का ही है। उसके होने के कारण ही इस nucleus को पॉजिटिव चार्ज मिलता है। और इस nucleus के इर्द गिर्द एक सर्कुलर पाथ है जिसे हम ऑर्बिट्स बोलते हैं और electron इन ऑर्बिट्स में रिवॉल्व करते हैं। तो इस पोस्टुलेट का ये कहना है कि इस एटम के स्ट्रक्चर में सिर्फ electron ही है जो घूम रहा है, बाकी की चीजें आराम कर रहे हैं जैसे कि nucleus. So that is what this postulates mean. तो an atom consist of central positive charge nucleus which is at rest. I hope आपको ये समझ में आया रहेगा। अब बात करते हैं सेकेंड पोस्टुलेट की जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एक्चुअली इस बोर पोस्टुलेट्स जो है, बोर के जो पोस्टुलेट्स है उनका इन्वेंट होने का कारण भी ये सेकेंड पोस्टुलेट है। बोर पोस्टुलेट इसलिए इन्वेंट हुआ क्योंकि इसके पहले जो थियोरी आई थी रूथरफोर्ड की वो फेल हो गई थी, उसी के कारण बोर ने ये अपना पोस्टुलेट्स बनाया। इसके पहले जो पोस्टुलेट आए थे बाय रूथरफोर्ड उसके हिसाब से एटम इज अनस्टेबल। रूथरफोर्ड के हिसाब से फ्रेंड्स, आपको एक्सप्लेन करने के लिए मैं यहाँ एक फ्रेश पेज पे बताता हूँ। रूथरफोर्ड ने क्या बताया? रूथरफोर्ड ने बताया कि एटम के सेंटर में जो nucleus है, नो डाउट ये तो ओपन सीक्रेट है, ये हम सबको पता है। उन्होंने ये बताया जो नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, वो इस nucleus के गोल गोल घूमते हैं और वो ये बोल रहे हैं कि ये इलेक्ट्रॉन्स जब nucleus के गोल गोल घूमेगा वो थक जाएगा और थकने के बाद वो एटम के सेंटर में आके गिरेगा और एटम कोलैप्स होगा, जो कि ये कंसेप्ट गलत है क्योंकि हमारे इर्द गिर्द कितने सारे atoms हैं, ऑक्सीजन, कार्बन, सबके atoms हैं, वो तो कभी कोलैप्स नहीं हुए, वो तो हाईली स्टेबल है। इसका मतलब रूथरफोर्ड का ये कंसेप्ट गलत हुआ। रूथरफोर्ड के हिसाब से एटम जो है वो अनस्टेबल है। अभी इसका जवाब रूथरफोर्ड के पास नहीं था, तो इसका जवाब रूथर, अ, बोर ने अपने सेकेंड पोस्टुलेट में दिया। उन्होंने क्या बताया? उन्होंने बताया कि जो electron है वो nucleus के अराउंड रिवॉल्व हो रहा है, जो भी, जो तो रूथरफोर्ड भी अपने पोस्टुलेट में मानते थे, लेकिन रूथरफोर्ड को ये नहीं पता था कि ये जो electron है वो एक फिक्स सर्कुलर पाथ में घूम रहे हैं, वो एक ही ट्रैक में घूम रहे हैं। जैसे फ्रेंड्स आपको तो पता है ओलंपिक्स में आप देखते हैं जब स्पोर्ट्समैन एथलीट्स भागते हैं तो उनको एक ट्रैक दिया जाता है और वो स्पोर्ट्समैन और एथलीट उसी ट्रैक में भागते हैं, ये नहीं कि, अ, ग्राउंड में बच्चों को छोड़ दिया। तो रूथरफोर्ड के हिसाब से ये जो electron है वो nucleus के गोल गोल घूमते जा रहा है, जैसे कि मानो कोई बच्चे को ग्राउंड में भागने के लिए छोड़ दिया, वैसे भागता जा रहा है वैसे, लेकिन वो तो एक्चुअल कंसेप्ट नहीं है। एक्चुअल कंसेप्ट के हिसाब से electron जो है वो nucleus के एक फिक्स सर्कुलर पाथ जिसे हम ऑर्बिट्स बोलते हैं उसमें घूमता है, और ये कंसेप्ट रूथरफोर्ड को नहीं था पता था, इसलिए वो उनकी थियोरी फेल हो गई। तो सेकेंड पोस्टुलेट में बोर ने बताया कि the electron revolve around the nucleus in a certain circular path called as orbits और शेल्स। तो रू-, बोर ने अपने पोस्टुलेट में एकदम क्लियर कर दिया कि ये जो electron है वो इस nucleus के रिवॉल्व कर रहे हैं, लेकिन एक फिक्स सर्कुलर पाथ में, वो इसी पाथ में इसी ट्रैक में घूमता रहता है, ना कि, ना कि, अ, जलेबी की तरह घूमकर सेंटर में गिरता है। That is not possible. Okay, तो उन्होंने ये कहा कि ये जो electron है वो nucleus के सर्कुलर, अ, पाथ में, फिक्स सर्कुलर पाथ में, ऑर्बिट्स में घूमता है। और उन्होंने ये भी कहा ये जो electron है नेगेटिवली चार्ज और पॉजिटिवली चार्ज nucleus है, इनके बीच में एक स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होने के ब-, कारण और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण ये electron nucleus के ऊपर कभी नहीं गिरता और उसी कारण एटम एक स्टेबल चीज है, जो कि रूथरफोर्ड ने एग्जैक्टली ऑपोजिट कहा। रूथरफोर्ड ने कहा कि एटम अनस्टेबल है, जो तो कोई भी एक्सेप्ट नहीं कर सकता था, आप और मैं भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे कि एटम अनस्टेबल है। तो उसका जवाब, अ, बोर ने अपने सेकेंड पोस्टुलेट में दिया। उन्होंने कहा, पहली बात तो उन्होंने ये क्लियर की कि electron जो है वो इस nucleus के राउंड एक सर्कुलर पाथ में घूम रहे ऑर्बिट्स, ये कंसेप्ट नया आया। उसके बाद उन्होंने बताया ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, नेगेटिवली चार्ज electron और पॉजिटिवली चार्ज nucleus, इनका जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से बैलेंस होता है, जिसके कारण electron सेंटर में नहीं गिरता। अभी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या है, इसको मैं एकदम सिंपल एग्जाम्पल आपको बताना चाहूँ तो हमको, हमने तो लोकल, अ, रोड्स पे पुराने ज़माने में देखा है कि एक रस्सी में कैसे एक लड़की बैलेंस करती है अपने आप को। हम भी कभी-कभी रेलवे ट्रैक्स रहते तो, रहते हैं तो उसके ऊपर भी हम चलने की कोशिश करते हैं, बैलेंस करने की कोशिश करते हैं। जब हम बैलेंस करने की कोशिश करते हैं तो हम हमारा हाथ फैलाते हैं ताकि हम गिरे ना, वेट इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो। तो जो फोर्स सेंटर से आता है उसे हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बोलते हैं। सेम फोर्स यहाँ पे भी है जिसके कारण electron nucleus पे नहीं गिरता। तो ये जो सेकेंड पोस्टुलेट है फ्रेंड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कंसेप्चुअल है, आपको पता होना चाहिए। और ये क्यों आया वो भी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि ये रदरफोर्ड का जो थियोरी था जिसके कारण वो फेल हुआ, उसके कारण ये उसका जवाब है। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अब आगे चलते हैं और, अ, थर्ड पोस्टुलेट की तरफ जाते हैं। थर्ड पोस्टुलेट क्या बोलते हैं फ्रेंड्स कि ये जो ऑर्बिट्स है, अभी ऑर्बिट्स क्या है ये तो आपको क्लियर हो गया। ऑर्बिट एक फिक्स सर्कुलर पाथ है जिसमें हमारा electron रिवॉल्व होता है। अभी इन orbits are associated with definite energy called as energy level. अभी ये नया कंसेप्ट है कि ऑर्बिट्स को हम एनर्जी लेवल्स भी बोल सकते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि इन ऑर्बिट्स को अपना एक एनर्जी भी डिफाइन होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल फ्रेंड्स, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ये आपका nucleus है, राइट। अभी nucleus के बाद पहला ऑर्बिट आएगा, this is orbit number 1। Nucleus के बाद सेकेंड ऑर्बिट, ऑर्बिट नंबर 2, उसके बाद तीसरा एंड सो ऑन। हमेशा हमको याद रखना है ऑर्बिट्स की काउंटिंग जो होती है वो nucleus के इमीडिएटली बाद, ना लाइक 1 2 3, ना कि 1 2 3, इमीडिएटली बाद जो ऑर्बिट होता है nucleus के इमीडिएटली बाद उसको ऑर्बिट नंबर 1 बोला जाता है, और उसके बाद 2, उसके बाद 3 एंड सो ऑन। तो इस पोस्टुलेट में हमें ये बताया गया है कि ये जो ऑर्बिट्स है इनको हम एनर्जी लेवल्स भी बोला जा सकता है। ऐसा क्यों? क्योंकि इन ऑर्बिट्स और इन एनर्जी लेवल्स में अपनी अपनी एनर्जी होती है। फॉर एग्जाम्पल जो पहला जो ऑर्बिट है इसका नाम होता है के, दूसरा एल, तीसरा एम और चौथा एन। और ये जो नंबर है ना फ्रेंड्स कि 1 2 3, ये हम ऐसे रैंडमली नहीं देते। That is denoted by N is equal to 1, N is equal to 2 और n is equal to 3 और n is equal to 4, so on. अभी ये n क्या है? n को हम बोलते हैं प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। ये कुछ नहीं फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल है। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर जो है वो आपके ऑर्बिट्स के नंबर बताते हैं। अगर n is equal to 1 मतलब मैं पहले ऑर्बिट की बात कर रहा हूँ जिसका नाम k है। अगर मैं बोलूँ n is equal to 2 मतलब मैं सेकेंड ऑर्बिट की बात कर रहा हूँ जिसका नाम l है। अगर मैं बोलूँ n is equal to 3 मतलब आप समझ जाना फ्रेंड्स कि मैं तीसरे ऑर्बिट की बात कर रहा हूँ जिसका नाम m है। अगर मैं n is equal to 4 बोलूँ तो समझ जाना फ्रेंड्स मैं फोर्थ ऑर्बिट की बात कर रहा हूँ जिसका नाम एन है। तो उनका ये कहना है कि इन ऑर्बिट्स की अपनी अपनी एनर्जी होती है, इसलिए इनको एनर्जी लेवल्स भी बोला जाता है और उनके एनर्जी लेवल का एक फिक्स्ड ऑर्डर होता है, that is K less than L less than M less than N. इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स कि सबसे कम एनर्जी के ऑर्बिट्स को होती है, के एनर्जी लेवल। आप थोड़ा बढ़ोगे एल की के से ज़्यादा, और आगे बढ़ोगे एम की जो एनर्जी होती है वो के और एल से ज़्यादा, और एन की जो एनर्जी होती है वो के एल एम और एम से ज़्यादा है, और आगे आगे आप जाओगे तो इस ऑर्बिट्स की एनर्जी बढ़ती जाती है, इसी कारण इनको एनर्जी लेवल्स भी बोला जाता है। आई होप आपको ये फ्रेंड समझ में आया होगा। अब हम बढ़ते हैं फोर्थ पोस्टुलेट में। जैसे हमें पता है कि इन्हें ऑर्बिट्स भी बोला जाता है क्योंकि एक फिक्स सर्कुलर पाथ है जिसमें electron रिवॉल्व होता है, और, और हमें ये भी पता चला इन्हें एनर्जी लेवल्स भी बोला जाता है क्योंकि हर एक ऑर्बिट की अपनी अपनी एक एनर्जी होती है, जैसे K less than L less than M और less than N. Okay friends, अभी इन ऑर्बिट्स में तो इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं, बट इसमें जो इलेक्ट्रॉन्स जाते हैं वो रैंडमली फिल नहीं होते, वो हमारे हिसाब से नहीं फिल होते, उसका एक फिक्स्ड फॉर्मूला होता है और वो फॉर्मूला है two N square. So the total number of electrons in the energy level, या आप बोलो फ्रेंड्स ऑर्बिट्स, या आपको नया पता चला कि इनको ऑर्बिट्स भी बोला जाता है, या कभी-कभी इन्हें शेल्स भी बोला जाता है क्योंकि इनमें इलेक्ट्रॉन्स भरे जाते हैं, तो उन्हें आप शेल्स बोलो, ऑर्बिट्स बोलो, एनर्जी लेवल बोलो, तीनों वर्ड्स सेम है। लेकिन इनमें कितने electron जाते हैं वो हमें डिसाइड करता, डिसाइड करना है by using the formula two N square. Two तो आपको पता है एक नंबर है, ये एन क्या है, एन मैंने आपको पहले भी क्लियर किया, N is principal quantum number, जिससे हमको ऑर्बिट्स की नंबर पता चलता है। फ्रेंड्स अभी जो पहला शेल है जिसका मतलब है एन इज इक्वल टू वन, पहला shell n is equal to one, मतलब मैं के शेल की बात कर रहा हूँ फ्रेंड्स, तो उसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स जाएंगे, तो हम ये फॉर्मूला यूज करेंगे टू एन स्क्वायर। यहाँ पे एन का वैल्यू है one, so two into one square, so two into one square मतलब आंसर आएगा टू, मतलब के शेल में आपके दो इलेक्ट्रॉन्स जाएंगे एज पर दिस फॉर्मूला, और ऐसा ही होता है। अभी मैं बात करता हूँ एन इज इक्वल टू टू, मतलब फ्रेंड्स मैं सेकंड शेल की बात कर रहा हूँ, मतलब मैं एल शेल की बात कर रहा हूँ। अभी उसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स जाएंगे, same formula two into N square, two into two square, two का स्क्वायर होता है फोर, फोर इंटू टू एट, मतलब एल शेल में जाएंगे एट इलेक्ट्रॉन्स। ऐसे ही फ्रेंड्स आप थर्ड और फोर्थ शेल के लिए भी कैलकुलेट कर सकते हैं, तो उस हिसाब से एम में जाते हैं एटीन इलेक्ट्रॉन्स और एन शेल में जाते हैं थर्टी टू electron. तो ये सब आपको फोर्थ पोस्टुलेट में बताना है। आई होप आपको ये दोनों पोस्टुलेट्स समझ गए होंगे। अभी हम मूव ऑन करते हैं to the next two postulates.
फिफ्थ पोस्टुलेट, अभी फिफ्थ पोस्टुलेट तो बहुत इजी है फ्रेंड्स। उसमें क्या लिखा है कि as long as the electron remain in a particular orbit it does not gain और लूज एनर्जी। इसका मतलब क्या है, जब तक एक electron अपने ही शेल में है या अपने ही ऑर्बिट में है वो ना ही एनर्जी देगा और ना ही एनर्जी लेगा। जैसे एक फ्रेंड्स मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे आप देखते हैं छोटे बच्चे जो होते हैं घर पे, तो जो छो-, जब छोटे बच्चे घर पर होते हैं वो ना ही मस्ती करते हैं ना ही कुछ शोर शराबा करते हैं, लेकिन जैसे ही इन बच्चे बाहर जाते हैं, आप देखो जब शादी या किसी फंक्शन में हम इन्हें ले जाते हैं तो ये ज़्यादा ही मस्ती करते हैं। तो सेम कंसेप्ट हमारे electron भी है, हमारे electron भी ऐसा ही है, जब तक वो अपने घर में रहता है वो ना ही एनर्जी देता है ना ही एनर्जी लेता है, वो बहुत शांत रहता है। लेकिन जैसे ही वो किसी दूसरे ऑर्बिट में जाता है या दूसरे ऑर्बिट से आता है वो अपनी मस्ती शुरू करता है। तो फिफ्थ पोस्टुलेट में आप जरूर याद रखना ये एग्जाम्पल कि as long as the electron remain in a particular orbit it does not gain और लूज एनर्जी। मतलब फ्रेंड्स जब तक एक electron अपने ही ऑर्बिट में है, अपने ही शेल में है, वो ना ही एनर्जी देगा ना ही एनर्जी लेगा। अभी हम बढ़ते हैं सिक्स्थ पोस्टुलेट में, ये उसका ही कंटिन्यूएशन है friends. When an electron jumps from lower energy level to higher energy level, it absorbs energy, whereas it emits energy when it jumps from higher energy level to lower energy level. ये बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स। अभी इमेजिन करो दो एनर्जी लेवल है, एक है E1 और दूसरा है E2। ऐसा है कि E1 का जो एनर्जी E2 से कम है, मतलब ये लो एनर्जी है, मतलब ये हाई एनर्जी है। तो इस पोस्टुलेट का क्या कहना है कि जब एक electron लोअर एनर्जी से हायर एनर्जी जंप करेगा, मतलब जब वो ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में जाएगा तब उसको एनर्जी अब्जॉर्ब करना पड़ेगा, तब उसको एनर्जी लगेगी। और जब वो हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल आएगा तो अब वो एनर्जी एमिट करेगा। इसका एग्जाम्पल आप अपने पर ही ले लो। जैसे अभी सपोज आपका क्लासरूम जो है वो फिफ्थ फ्लोर पे है और आप ग्राउंड फ्लोर से सुबह सुबह जब आप अपने लेक्चर के लिए जाते हो ग्राउंड फ्लोर से फिफ्थ फ्लोर तक, मतलब जब आप लोअर से ग्राउंड फ्लोर से फिफ्थ फ्लोर तक जाते हो लेक्चर में, तब आपको सपोज लिफ्ट नहीं है उस फ्लोर पे, बिल्डिंग में लिफ्ट नहीं है, तो आपको पूरा फिफ्थ फ्लोर तक चल के जाना पड़ता है। तो उसके लिए आपको एनर्जी लगेगी फ्रेंड्स डेफिनेटली। तभी आप आपका जो ब्रेकफास्ट है, लंच आपने किया होगा, तो वो एनर्जी एब्जॉर्ब करेंगे। तो सेम फंडा यहाँ पे होता है। सपोज अभी ये वाला समझना है आपको, सपोज आपका लेक्चर खत्म हो गया, आपकी छुट्टी हो गई स्कूल की, तो जब आप स्कूल की छुट्टी होती है तो ऊपर से नीचे फिफ्थ फ्लोर से ग्राउंड फ्लोर आप तो फटाक से आ जाते हो फ्रेंड, फुल ऑन एनर्जी, भले आपकी एनर्जी ड्रेन हो, लेकिन जो छूटने की खुशी में आप जो एमिट करते हो, तभी आप मस्ती करके आते हो, आवाज़ें करके आते हो, मतलब आप एनर्जी एमिट करके आते हो। तो सेम फंडा हमारे electron के साथ भी है। जब वो बेचारा लोअर लेवल से हायर लेवल जाता है तब उसको एनर्जी अब्जॉर्ब करना पड़ता है, तब उसे ताकत लगती है, और जब वो हायर लेवल से लोअर लेवल आता है वो एनर्जी एमिट हो करके आता है, वो खुश होकर आता है। तो सेम फंडा यहाँ पे आपको अप्लाई करना है। आई होप आपको एग्जाम्पल भी समझा है और पोस्टुलेट भी समझा है। अभी हम मूव करते हैं हमारे लास्ट पोस्टुलेट पे।
जो है only those orbits are possible in which the angular momentum of the electron is equal to nh upon 2 pi. अभी फ्रेंड्स जस्ट इमेजिन ये आपका nucleus है और ये आपके ऑर्बिट्स है। फ्रेंड्स ये ऑर्बिट्स और nucleus के बीच में डिस्टेंस ये कैसे अरेंज होता है, ये भी रैंडमली अरेंज नहीं होता। पहली बात तो आपको मैं एक भी बात क्लियर कर दूँ कि जितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना उतने ही ऑर्बिट्स होते हैं। अगर आपके पास दो ही इलेक्ट्रॉन्स हैं तो दो ही और तो एक ही ऑर्बिट होगा। अगर, अगर आपके पास और आठ इलेक्ट्रॉन्स है तो वो आठ इलेक्ट्रॉन्स बाकी के बाजू वाले ऑर्बिट में जाएँगे, तब तक ये ऑर्बिट्स नहीं रहेंगे। मतलब depending upon the number of electrons उतने ही ऑर्बिट्स अवेलेबल होंगे। ओके फ्रेंड्स, अभी इन ऑर्बिट्स का डिस्टेंस कैसा होता है, that is decided by this formula, that is M V R, M V R is equal to N H upon two pi. यहाँ पे फ्रेंड्स एम जो है वो एक कांस्टेंट है, वी कांस्टेंट है, एन आपको तो पता है principal quantum number, H is Planck's constant जो अगेन कांस्टेंट है, पाई 3.14, सारी चीजें कांस्टेंट है एक्सेप्ट आर और एन की वजह, एन, एन को पकड़ के। तो जैसे जैसे, अ, एन का वैल्यू चेंज होता जाएगा, एन का वैल्यू चेंज होता जाएगा, वैसे वैसे ये डिस्टेंस भी चेंज होता जाएगा। आपको मैं और नीटली एक्सप्लेन कर सकता हूँ। ये एन वन है, एन टू है, एन थ्री है, तो ये हो गया आर वन, ये हो गया आर टू और ये होगा आर थ्री। तो इस फॉर्मूला के हिसाब से ये, अ, ऑर्बिट्स जो है, ये शेल्स जो है, ये एनर्जी लेवल्स है, वो अरेंज किए जाते हैं। So that is basically your seventh postulate. So only those orbits are possible in which the angular momentum of the electron is equal to N H upon two pi. और फिर जब ये फॉर्मूला में जो जो टर्म्स इन्वॉल्व है आप उन्हें एक्सप्लेन कीजिए कि एम क्या है, M is mass of electron, H is Planck's constant, V is velocity of electron and R is the radius of orbit. So ये था फ्रेंड्स आज का कॉन्सेप्ट। आई होप आपको ये क्लियर हुआ रहेगा। एक बार मैं क्विक रिवीजन आपको करके देता हूँ। तो फ्रेंड्स आज हम लोग डिस्कस कर रहे थे postulates of Bohr's atomic theory. अभी तो फ्रेंड्स आपको पता चल गया रहेगा कि ये नाम का थियोरी है, एक्चुअली कोई थियोरी ज़्यादा थियोरेटिकल नहीं है, ना ही कि तीन चार पेजेस का आंसर है, ये सिर्फ सेवन पॉइंट्स ही है जो पढ़ने में बहुत आसान है। तो पहला पोस्टुलेट ये है कि atom consist of central positive charge nucleus which is at rest. इसका मतलब एटम के सेंटर में पॉजिटिवली चार्ज nucleus होता है जो आराम कर रहा है, जो रेस्टिंग में है। सेकेंड पोस्टुलेट ये है कि ये जो electron है वो इस nucleus के राउंड राउंड एक फिक्स सर्कुलर पाथ जिन्हें हम ऑर्बिट्स बोलते हैं उसी में ही रिवॉल्व करता है, और ये नेगेटिवली चार्ज electron और पॉजिटिवली चार्ज nucleus के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो बैलेंस करता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के वजह से, जिसके कारण ये electron nucleus पे नहीं गिरता।
Third postulate, the orbits are associated with definite amount of energy. हर ऑर्बिट को अपना एक एनर्जी भी होता है, इसी कारण उसे एनर्जी लेवल्स भी बोलते हैं। जैसे के एल एम एन, ये नाम से फ्रेंड ऑर्बिट्स के, और इनका एनर्जी ऑर्डर है के less than L less than M और less than N. Fourth postulate में हमने सीखा कि इन ऑर्बिट्स में, इन एनर्जी लेवल्स में, इन शेल्स में कितने electron जाते हैं, और वो हम डिसाइड करते हैं यूजिंग फॉर्मूला टू एन स्क्वायर, जहां पे एन है principal quantum number. Fifth postulate में हमने ये देखा कि electron जब तक अपने ही शेल में रहता है वो ना ही एनर्जी, अ, गेन करता है ना ही एनर्जी लूज करता है। और सिक्स पोस्टुलेट में हमने ये देखा कि जब एक electron लोअर लेवल से हायर लेवल जंप करता है वो एनर्जी अब्जॉर्ब करता है, और जब वो हायर लेवल से लोअर लेवल जंप करता है तब वो एनर्जी एमिट करता है। और सेवन पोस्टुलेट में हमने ये देखा कि सिर्फ वही ऑर्बिट्स पॉसिबल है जिनका angular momentum is equal to N H upon two pi. I hope friends आपको ये सातों पोस्टुलेट समझे होंगे और बहुत सिंप्लीफाइड वे में मैंने आपको समझाया है। अगर आपको कोई भी डाउट है इस, अ, कंसेप्ट को लेकर, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। और don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel simplychemistry, let's make it simple with Santosh Mulye. Thank you friends.